इन दोस्तों स्वागते आप सभी के इस वीडियो में जैने महीर मोगरे आप सब लोगे की तरफ से इत्नी ज़्यादा रिकवेस्ट आ रहे थि इंडियन पॉलियटी के कौर्स को लेकर कि इंडियन पॉलिटी का कौर्स कब आएगा, कब आएगा तो लेजिए, finally इंडियन पॉलिटिका जो कोर्स है वो आपके सामने आ रहा है, अब ये कोर्स कहां पर आ रहा है, ये यूट्यूब के कोर्स से किस सिरके से अलग रहेगा, ये सारी चीज़े आपको इस वीडियो में मैं बताऊंगा, लेकिन बड़े आराम से, सबसे पहली जी उलग बताऊंगा, अब अब देखिये सबसे इंपोर'tन चीज़े कि किसी भी चीज़ को हासिल करना है, तो सबसे important और सबसे महत्वपूर्ण बाद है conviction का होना उससे भी ज़्यादा धरूरी है self confidence का होना और self confidence conviction आता कैसे है जब हमें उस चीज़ के बारे में complete information रहे अब मुझे आप एक बात बताईए कि अगर आपको सारे subjects का पूरा knowledge रहे तो क्या आपके मन में confidence नहीं होगा कि आपको self confidence नहीं होगा कि exam clear होगी या नहीं तो इसे लिए ये जो confidence है ये एकदम से नहीं आ जाएगा या आपने सोच लिया कि मैं UPS exam जोए वो देना चाहता हूँ या देना चाहती हूँ और आपके confidence आगा है कि नहीं अब तो होना ही है ऐसा नहीं होता है कभी-कभी उचे पहाड भी आते हैं कभी-कभी नदिया भी आती है तो आपको हर चीज को पार करना होता है और धीरे-धीरे जो चीज की जरुवत है उस चीज के तरफ जाना पड़ता है मतलब knowledge सबसे important चीज है knowledge जिस इंसान के पास knowledge है वो किसी भी exam को clear कर सकता है और जिस इंसान के पास knowledge नहीं है सिफ ambition के basis पर वो पढ़ाई कर रहा हो तो वो कभी exam clear नहीं कर सकता है आप दिखें चो चंदरगुप्त मोरिया है कि चंदरगुप्त जब छोटा था उसको पता था कि वो अखंद भारत का समराड बन सकता है बिल्कुल नहीं उसको कोई idea भी नहीं होगी लेकिन चानग क्या ने जब proper guide किया उसके बाद उनको उस चीज का knowledge आया और उसी के साथ conviction डेवलप हुआ confidence डेवलप हुआ और एक जो साधारण सा बच्चा था वो अखंद भारत का समराड बनता है इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि हमें अगर proper उस चीज के बारे में knowledge हो proper अगर guidance मिल जाए तो फिर सब कुछ हासिल किया जा सकता है सिब जरुवत होती है confidence की तो इसलिए confidence रखिए कि आप जो भी source पढ़ रहे हो वो सही है या नहीं इस पर आप नगर एक बार नजर डाल दीजे क्योंकि जो source आप पढ़ रहे हो proper है तो आपको proper knowledge मिल रहा है proper knowledge मिलेगा तो confidence मिलेगा confidence मिलेगा तो किसी भी चीज़ को आप हासिल कर सकते हैं और इसलिए MM Academy app पर मेरी यही कोशिश रहती है कि आपके लिए इस तरीकी के videos लाए जाए इस तरीकी के courses लाए जाए इतने best quality के हो कि आपके अंदर जो confidence है वो अपने आप ही आ जाए क्योंकि आप अगर एक किताब पढ़ते हो तो हो सकता है कि आपके मन में यह चीज रहे कि यार वो किताब में वो चीज दीवी यह थी क्या यह किताब में यह चीज दीवे पूरा क्या मैं इससे cover गर पा रहा हूँ या कर पा रही हूँ लेकिन MM Academy app पर मैं जो भी courses लेकर आता हूँ वो अलग-अलग sources से होते हैं best sources से निकाले वे होते हैं और इसलिए जो भी वीडियो उसमें आता है और कोई भी source आपको refer करने की ज़रुवत पढ़ती नहीं क्योंकि सब कुछ उसमें cover हो जाता है और इसलिए अगर आप modern history के भी वीडियो देखोगे तो अब वो खत्म होने पे आ गए हैं है ना अगर आपको पता होगा तो अब modern history course जो जो खत्म हो रहा है क्योंकि काफी लोगों ने बुला था कि prelims आ रही है तो modern history के जो course है वो जल से जल complete किया जाए इसलिए मैंने अपने काम को जाधा बढ़ा दिया और एक साथ दो-दो वीडियो जो एक दिन में डाला मैंने mmacademy app पर modern history के और modern history अब में में ही complete हो जाएगा और उसी के साथ अब नया course यहाँ पर शुरू हो रहा है जो कि Indian quality का अब यहाँ पर आप देखोगे तो यूट्यूब पर भी Indian quality का course अवेलेबल है लेकिन जो यूट्यूब पर अवेलेबल है उस course का नाम है Indian quality वा लक्ष्मिकान लेकिन जो course mmacademy पर आ रहा है उसका नाम है Indian quality वा महीर मोगरे तो नाम से ही जाहिर होता है कि वो जो course था जो यूट्यूब पर अवेलेबल है वो सिर्फ लक्ष्मिकान किताब में से लिया हुआ था लेकिन अब यहाँ पर जो course आने वाला है जो mmacademy app पर जो course आने वाला Indian quality का वो अलग-अलग sources से लिया हुआ है अलग-अलग किताबों से लिया गया है और एक बास सोची आप कि जो यूट्यूब पर जो course अवेलेबल है जो आपको इतना पसंद आ रहा है जिसके वाज़े से जो भी थोड़ी वह जो मेरी पैचान बनी है उस course के वाज़े से बनी है तो उस course में अगर आप देखोगे तो वो course लगबग देड़ साल पहले कुछ बनाया हुआ है अब उस वक मैंने एक बार constitution पढ़ी थी अब यहाँ पर मुझे constitution आज याद है तो सोच विए कि course किस तरीके का होने वाला है यह जो course mmacademy app पर रहने वाला है यह prelim so, main so, सभी perspective से complete रहने वाला है और उसी के साथ साथ आपको बहुत सारी जो उसमें जो test series होती है जो answer writing practice होती है, जो MCQs होते हैं वो भर भर के मिलने वाले हैं जिससे कि आप इतनी आपकी practice हो जाए कि आपका जो question है वो बिल्कुली color मैं आपको यह नहीं बोल रहा हूँ कि आप mmacademy app का subscription लो पहले आप इस्तमाल करो, फिर विश्वास करो तो इसलिए पहले आप videos देखिए जो demo lectures available है वो देखिए उसके बार अगर आपको लगता है तो फिर आप तैय कर सकते हो क्या आपको लेना है या नहीं लेना है क्योंकि mmacademy app, मैं इस तरीके का उसे app बनाना चाहता हूँ जहाँ पर highest quality के जो courses है वो available रहे most of the exams के लिए तो अभी तो शुरुआत हुई है धीरे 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 जो courses है वो आते जाएंगे और ये जो mmacademy app है ये best quality hub जो है वो बनकर उभरने वाला है तो इसलिए आप एक बार डाउनलोड कीजिए जो link है वो आपको description में मिल जाएगी कि आपको जो videos है वो ज़रूर पसंद आएगे क्योंकि complete source उसमें लाया गया है जिसमें फिलिम्स, मेन, सभी perspective से जो courses है वो आपके सामने आ रहे हैं तो इंडियन पॉलिटी का course शुरू होने जा रहा है अगले मैने से मतला 1st June से 31st को ही पहला वीडियो जो है वो आज आएगा लेकिन 1st June से जो course है वो शुरू होने जा रहा है तो जल्द से जल्द इन्रोल कीजिए क्योंकि ऐसा course आपको और कोहीं नहीं मिलेगा आपको आपको पता ही है न कि यहाँ पर ऐसा नहीं है जो भी exam आपको अचीव करना है वो आप आसानी से अचीव कर सकते हो finally MM Academy आपको इतना प्यार इतना अचा रिस्पॉंस देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया आपका इतना अचा रिस्पॉंस देखकर मेरी responsibility और ज़दा बढ़ गई है झाल